अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आप सबको uk lifestyle vlog में। आज क्या बन रहा है? आज बन रहा है होल चिकन, साबित चिकन, chicken tikka masala broast बनाऊंगी। साबित चिकन का होल chicken tikka masala broast कैसे बनेगा वो सब आपसे शेयर करूंगी। इतनी स्पेशल रेसिपी है, आप अपने मेहमानों को दावत में सर्व करें। इतना टेम्पटिंग, इतना ब्यूटीफुल रेसिपी, मज़ा नहीं आया ना तो फिर बात होगी। तो आज बन रहा है delicious whole chicken with tikka masala broast recipe. तो स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। मैंने ले लिया है एक अदद होल चिकन, ज़रा सा अच्छे साइज़ का लिया है। इसमें चला जाएगा दो चम्मच सिरका, वाइट विनीगर टू टेबल स्पून, और जाएगा इसमें क्या अदरक और लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून। पहले हम इन दोनों को नमक और अदरक लहसुन के साथ नमक डाल देते हैं वन एंड वन टीस्पून से थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि चिकन हमारी बड़ी है। तो अब हमने नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट और सिरके के साथ इसको अच्छी तरीके से पहले मिला लेंगे। ये इसकी पहली कोटिंग है, फर्स्ट कोटिंग, ठीक है। तो अच्छी तरीके से चिकन के अंदर अंदर तक आपने अदरक लहसुन नमक और सिरका से मिलाना है। जब ये अच्छी तरीके से मिल जाएगा तो मेरे पास है, क्योंकि ये chicken tikka masala broast है, तो ये चिकन शान का chicken tikka masala, ये हम क्या करेंगे, ये एक पैकेट से मैं देखती हूँ मुझे कितना चाहिए, मैं डाल देती हूँ इसको आधा पैकेट। आधा पैकेट इसमें मैंने ये डाल दिया। डालने के बाद चिकन टिक्का को हम फिर चिकन टिक्का मसाले के साथ जो ये ब्रोस्ट बनेगा ना, कुछ यूनिक है। अच्छा, ये रेसिपी आपको किसी भी यूट्यूब चैनल में नहीं मिलेगा, ये मेरी अपनी क्रिएशन है, ठीक है। तो चले जी, इसमें अब दही जाएगा दो से तीन टेबल स्पून, ठीक है, दही भी चला जाएगा। इन सब को अब मिक्स करेंगे टिक्का मसाला के साथ। आए हाय, बहुत ही स्पाइसी मज़े का बनेगा। अच्छी तरीके से मसाला अंदर अंदर तक आपने लगाना है। और इसको मैं आज नहीं बनाऊंगी, इसको मैं ओवरनाइट के लिए छोड़ दूंगी। ये बनेगा अगले दिन, तभी इसका मज़ा आएगा। आपने भी ऐसे ही करना है तो ज़्यादा बेहतर है, वरना सिक्स आवर की मैरिनेशन दे दें, ठीक है। तो मैं इसको अच्छी तरीके से मिला रही हूँ, जिस तरीके से मैं मिला रही हूँ आप नोट कर रहे होंगे। ये देखें, ऐसे मसाज करना है, देखें ज़रा। तो ये रेसिपी को आप सैलेड के साथ, इसके साथ आप जो है ना अफ़गानी राइस बना लें, मर्ज़ी है आपकी, सर्विंग के लिए बताती हूँ। अफ़गानी राइस के साथ सर्व करें या इसको आप सैलेड के साथ, मुख्तलिफ़ किस्म के सैलेड के साथ इसको सजाएं। अरे ये बड़े मज़े का लगता है। तो चलिए जी, अच्छी खासी मैंने इसकी मालिश कर दी है। तो अब मैं इसको छोड़ती हूँ ओवरनाइट के लिए। मैंने इसके ऊपर सेल्फिन पेपर लगाया है, सेल्फिन पेपर से ढाँक देंगे और इसको रख देंगे फ्रिज में ओवरनाइट के लिए। अगले दिन जब मैंने इसका घूंघट खोला <laughs> घूंघट खोलने से मतलब सेल्फिन पेपर खोला तो फिर नेक्स्ट स्टेप बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर देखें। ये मैंने लिया है दो कप मैदा, दो कप फ्लोर है, इसमें जो बचा हुआ आधा chicken tikka masala है, आधा तो हमने चिकन में लगाया और आधा जो बच गया वो इसको इस आ, क्या कहते हैं इस फ्लोर में डाल देंगे, ड्राई फ्लोर में। ड्राई फ्लोर में डालने के बाद इसमें नमक डाल देंगे वन टीस्पून फ्लोर के लिए, ठीक है। दो कप मैदा, दो कप फ्लोर, वन टीस्पून सॉल्ट और आधा पैकेट जो बचा हुआ था chicken tikka masala, इन सबको इस तरीके से मिलाएंगे। अच्छा, मैं जो हूँ ना हमेशा इसको कोटिंग के लिए ना एक बड़ा सा प्लास्टिक बैग ले लेती हूँ, उसमें मैं इसको चिकन को डालूंगी इस ये इस कोटिंग के साथ। इससे क्या होता है, अच्छी कोटिंग भी हो जाती है और आपका जो है ना किचन मैसी नहीं होता। क्योंकि अगर मैं अलग से बॉल में मिलाऊं तो इधर से ये फ्लोर गिरेगा, उधर से गंदगी होगी। तो मैं क्या करती हूँ, सबसे अच्छा शॉर्टकट तरीका, इसको आपने थैले में इस तरह बंद किया और इस तरीके से बड़े थैले में आप इसको ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहें, यकीन जाने बिल्कुल कोट हो जाएगा, क्या कहते हैं वाइट फ्लोर का। तभी ये चटपटा बनेगा, क्योंकि इसमें टिक्का में भी मसाला डाला चिकन का और चिकन के बॉर्डर जो है ना फ्लोर में भी मसाला है। ये बिल्कुल एक नई रेसिपी आपको बन के मिलेगी। ये देखें शानदार, ये देखिए कैसी हमारी चिकन जो है माशाल्लाह कैसे ज़बरदस्त कोटिंग हो गया। देखा, ये तरीका आप नोट कर लें, इस तरीके से बड़े से शॉपर में करें, अच्छा मिक्स भी हो जाएगा और किचन भी मैसी नहीं होगा। अब मैंने क्या करना है, अब मैंने करना है ऑयल ले लिया है मैंने डीप फ्राई के लिए, क्योंकि ये chicken broast है। Chicken broast के लिए तो फ्राई तो करना पड़ेगा। तो वन साइड से ये मेरा तेल जो है ये इस आंच में होना चाहिए कि आपका चिकन अंदर से गल भी जाए और ओवरनाइट रखा था गल तो ज़रूर जाएगा बट ऊपर से जलेगा भी नहीं। तो आपने आंच का ख्याल रखना है, ऐसे नहीं कि पहले ही मैं इतना तेज़ कर दें कि चिकन जाल जाके ना जल भुन के काला हो जाए, ऐसा नहीं करना। ये देखें क्रिस्पी देखें, आवाज़ देखें, क्रिस्पीपन देखें, आ रहा है ना मुंह में पानी। <laughs> तो जो अभी आया है जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ले। और ये रेसिपी आप चाहो तो ईद में भी बना सकते हो, बहुत सारे ओकेशन में बना सकते हो। कुछ स्पेशल फीलिंग करने के लिए ये रेसिपी बेस्ट है। तो चलिए जी, मैंने दोनों साइड से 10-10 मिनट करके इसको पकने दिया। पकने के बाद ये देखें माशाल्लाह ऊपर से भी हमारा गोल्डन हो चुका, हमें ऐसे ही गोल्डन चाहिए था। देखिए chicken tikka masala broast. तो चले अब सर्विंग की बारी आ जाती है। इसको मैंने ही देखिए सर्विंग से पहले मैं इसके ऊपर छिड़कूंगी क्या, चाट मसाला पाउडर, अच्छा खासा चटपटा बनेगा। चाट मसाला पाउडर छिड़क दिया और ऊपर से थोड़ा सा मैं हरा धनिया बारीक कटे हुए गार्निशिंग के लिए सजा दूंगी। टमाटर के स्लाइस, प्याज के स्लाइस रखें और इसके साथ अगर हरी चटनी बना लें, ओए होए होए, वाह जी वाह हो जाएगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है, मुझे ज़रूर बताना है। ये रेसिपी मेरी अपनी क्रिएशन है तो आपको कुछ यूनिक लगेगा, तो इसको ज़रूर ट्राई करें, मज़ेदार। और अगर आपको सर्विंग राइस के साथ करना है तो अफ़गानी राइस बना लें, उसके उसके ऊपर ये चिकन रखें तो और भी आपका कहते हैं ना स्पेशल डिश हो जाएगा। तो आपकी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा बेनज़ीर को, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्या कहते हैं शेयर एंड लाइक किया करें। और मेरी मेहनत तभी सफल होती है जब आप लोगों की रेसिपी अच्छी बनती है। तो दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।